हालो दोस्तों यूट्यूब के चैनल को सब्सक्राइब कर लें क्लिक बिलका इकन को प्लिक कर दें तासे असा आपको मिलते रहे हैं हमें बात करें जोग्रफी का डेइवन है सॉलर सिस्टम ठीक है चालो करते हैं वीडियो तो कुछ स्टम बोडूस जैसे की सूरी मून और आपका सं मून और गांत ने से प्लेनेट भी आ इंग्या तो कुछ के पास अपना 80 हीट होता है और लाइट होता जसको कहें स्टार बोलते हैं ठीक है और स्टार्स होते हैं हकिकत में बहुत बड़े होते हैं अब बहुत गरम स्थार है उसके बाद सुर्य जो या जो संन्स अपे वसके स्टार है और और शीम से सबसे नज़िकल स्टार है पमक उसके बाद येश्वीद से सब्सक्राइब करते हैं जो वह स्टार से रिसीव करते हैं जैसे कि भारन हो गया सूरी उन सभी को हम प्लैनेट बोलते हैं फिर अगर आप सॉल्डर सिस्टम की बात करेंगे तभी आठ प्लैनेट है तो इसमें जो सबसे छोटा सेलेश्टियल बोर्डिस जो प्लैनेट की चारोतर गुंता है उसको हम सेटलाइट बोल जाएं ठीक है जो सूर्य है ठीक है तो सूर्य का कुछ हमनों पॉइंट लेते हैं यह बहुत है सूर्य जो होता है सूर्य सिस्टम के दम बीचों बीच होता है यहने सेंटर में होता है सूर्य सबसे बड़ा मेंबर है सूर्य जो है प्रत्वी से कई मिलियन टाइमस बढ़ा है सूर्य प्रत्वी से कई मिलियन टाइमस बढ़ा है ठीक है एक मिलियन में दस ला जी है जहां से हीट और लाइट दोनों मिलेगा पूरा सोलर सिस्टम को बिना उसके प्रित्वी एकदम विरान हो जाएगी और ठंडा हो जाएगा ठीक और लाइफ यहां पर सब्बब नहीं हो पाएगा और सूर रीज जो है फिरित्वी से 118.000.000.000 किलुमेटर दूर है कितना है सुरिय पिरित्वी से 150.000.000 किलुमेटर दूर है और यह इतना पॉइंट्स अभी आप पड़ रहे है गवरा है नहीं इसकोय पॉइंटवाइज नॉट्स बनाके इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन क वहां से देख सकते हैं, ठीक है, फिर जो है, स्पीड जो है, लाइट का, वो ट्रेवल करता है, तिन लाग किलिमोटर प्रति सेकंड के दर से, या स्पीड से, तो सुरी को लगता है, आठ मिनट फिर सुरी पे पहुंचने के लिए, रोशनी को, फ्री स्टरी करने के लिए चैन बेमादा